हेलो दोस्तो मेरा नाम है अब जीत और आप देखरें टेक गईड दोस्तो आज किस वीडियो में हम Realme 12 Pro Plus के रिगार्डिंग आपको बहुत सारी जानकारी देंगे पहले आप डिजाइन देख लो हमारे पस रेड कलर वाला है जो की वीगन लेदर के साथ मिलता है और यहाँ प करने के बाद पहले तो आपको एक और बॉक्स देखने को मिल जाता है जहां पर से आपको मिलेगा सेमेजेक्टर पिंट कुछ पेपर वर्क्स और एक केस भी आपको दिया गया है जो क्या अच्छी क्वालिटी का है इसके अलावा जो मेन फोन है अल्री मैंने आपको दिखा को मिल जाता है अब स्टार्ट करते दोस्तों इसके डिजाइन के साथ तो पहले न इसका इन हैंड फील में आपको बताना चाहूंगा भाई बहुत जाधा अच्छा लगता है पकड़ने में भी बहुत अच्छा है और फोन अच्छा है मजबूत है इसके लावा अगर वेट खैर उसके बार में हम आपको आगे बताएंगे और बाकी यहाँ पर से आप देख सकते दोस्तों यह जो रिंग का टाइप का आपको डिजाइन मिलता है वो इस तरीके से बाहर के तरफ से निकला हुआ है और इस तरीके से आवाज भी करता है मतलब आप समझ रहे नो एटें बाइ कर सकते हैं बाकी दोस्तों अगर हम इसके डिस्पले की बात करते हैं तो 6.7 इंचेस का आपको डिस्पले देखने को मिलता है और यहाँ पर आपको मिल जाएगा maximum peak brightness 950 nits का और यह जो फोन है यह 120 हर्च के refresh rate को भी support करता है मैंने use किया मुझे तो काफी अच्छा लग बहुत जादा अच्छा भी लगता है curve display काफी लोगों को और पकड़ने वे बहुत अच्छा लग रहा है पहले से pre applied screen guard है तो scratches initial वाला यह बचा देगा इसके साथ साथ दोस्तों in display fingerprint scanner भी आपको देखने को मिलता है और यह मैंने test किया था भाई आपको न अच्छा result देखने काफी अच्छा लगता है अब बात करते हैं दोस्तों के camera को ले करके तो triple camera का setup आपको पीछे के तरफ से मिलेगा 50 megapixel का main camera है with OIS जहां पर IMX 890 का आपको sensor मिल जाता है साथे साथ 64 megapixel का periscope telephoto lens मिलेगा और 8 megapixel का ultra wide camera आपको दिया गया है front की बात करते हैं तो 32 megapixel का आपको selfie shooter मिलता है कुछ pictures जो हमने indoor light condition में click किये थे पहले वो मैं आपको दिखाता हूँ आप देख सकते हैं detailing ample amount में आपको देखने को मिलती है in fact अगर आप front से भी click करते हो picture तो आपको अच्छा results देखने को मिलता है इसके लावा दोस्तों 3x optical zoom क अब भी option आपको मिलता है और यहाँ पर picture भी अच्छे निकल के आता है background blur अच्छा हो पाता है और 120x जो zoom आपको दिया क्या है उससे अगर मैं आपको कुछ pictures click करके दिखाऊं 60x तक यह काफी अच्छा details निकाल करके देता है और अगर आप text यह सब के भी picture click करते हो तो readable है हा अलाकि अगर वीडियो ग्राफिक ही बात करते हैं तो आप 4K 30fps पे record कर सकते है back camera से और front से आप 1080 30fps पे shoot कर सकते है result आप देख लो तो against the sunlight हम front camera से video record कर रहे है stabilization ठीक ठाक मुझे देखने को मिल रहा है और full hand stretch करने से कुछ इस तरीके से recording होता है audio भी इसी से record हो रहा है यहाँ पर से जब हमने geekbench scores निकाले थे दोस्तों आप देख सकते है single and multi core score पे बाकी जो android score निकल के आया था वो शाड़े 6 लाक के round निकल के आ रहा था दोस्तों साथी साथ CPU throttling test के भी results काफी अच्छे निकल के आया थे 94% stability देखने को मिलती है और जो storage के speed test हमने किये थे UFS 3.1 type का आपको मिलता है उसके हिसाब से अच्छे read and write speed निकल के आया थे यहाँ पर से day to day task में जितने भी apps यह बहुत यह अच्छे से open करता है memory management यहाँ पर अच्छी आपको देखने को मिलती है साथी साथ आप चोह तो RAM को expand भी कर सकते है memory fusion के माध्यम से और बाकी यहाँ पर से जब gaming हमने किया था दोस्तों तो BGM में आप 60 fps पर gameplay कर सकते हैं call of duty मे अच्छे results निकल के आया थे मैंने यहाँ पर से use किया screen बढ़ा है dual speaker मिलता है तो normally हम without earphone भी न काफी अच्छे से यहाँ पर gameplay कर पाते हैं मलब footstep यह सब अच्छा से सुनाई दे देता है और बाकी दोस्तों heating issues की बात करते तो as such को major heating issues देखने को नहीं मिलेते और यहीं पर अगर software की बात कर लेते हैं तो out of the box यह android 14 पे run करता हूँ देखने को मिलेगा और जो की run कर रहा है realme UI 5.0 पे खेर यहाँ पर से कुछ pre-install application आपको जरूर मिलेंगे जिसको आप चाहँ तो खुछ से uninstall भी कर सकते हैं अब बात करते हैं यहाँ पर से क्या-क्या ports आपको मिलते हैं तो यहाँ पर से ऊपर के तरफ से दोस्तो secondary mic भी मिल जाता है और secondary speaker भी देखने को मिलते हैं left side के तरफ से यह clean है नीचे की बात करते तो sim tray दिया गया है जहाँ पर से दो sim card आप लगा सकते हैं बाकी main microphone है type C का port है और main speaker के vents मिलते हैं साथी साथ right side के तरफ से दोस्तो power on off का किया और volume up and down के key मिल जाते हैं और speaker का जब test हमने किया था भाई तो यह तो result मुझे अच्छा मिला था क्योंकि dual speaker मिलता है separation अच्छे है एक sample में आपको सुना देता हूँ आप judge कर लेना और अगर network and calling की बात करते हैं तो 5G out of the box मिलता है हमने यहाँ पर speed test भी करके देखा था भाई results काफी अच्छे देखनी को मिल गये थे हालकि यहाँ पर से google dialer मिलता है बट आप o dialer को install करके चुपके से call recording भी कर सकते हैं and proximity sensor भी काफी अच्छे से काम करता है हमने इसको test कर र charger मिलता है 50 minute के अंदर यह आराम से full charge हो जाता है और one day plus का आपको backup आराम से मिलेगा मतब मैंने जितना use के उसके recording आपको बता रहा हूँ heavy gaming में हो सकता है कि आपको साम तक charge करना पड़े बट वही है कि first charge आर आपको box के अंदर मिली जाता है तो आराम से यह phone जल्दी charge भी हो जाएगा लगबग 20 minute के आसपास 50% charge हो जाता है और बाकी कुछ extras की बात कर लेते तो SAR value आपको within limit में देखने को मिलता है Widevine L1 certification out of the box है और तीन अलग-अलग variants में यह phone आपको मिलेगा 8-128, 8-256 and 12-256 के साथ around 30,000 के आसपास यह phone आपको देखने को मिल जाता है दोस्तों उस हिसाप से देखा जाए तो यह जो phone है यह camera के हिसाप से बहुत अच्छा आपको option दिया जा रहा है यहाँ पसे जो design है obviously काफी अच्छी है लास्ट यह से भी अगर हम compare करते है Reven Pro Plus से तो भाई मुझे तो यहाँ पर improvement लगा design में इसके साथ डिस्प्ले भी इसका काफी बहतरीन मुझे देखने को मिला performance decent आपको अच्छा मिल जाता है आप basic 60fps पर gaming भी कर सकते है and overall देखा जाए यहाँ पर से Android 14 यह सब देखने को मिल जाता है तो मुझे यह फोन काफी अच्छा लगा और हां Realme 12 Pro जो आपको मिलता है उसका भी वीडियो आपको मिलेगा तो आप चाहो तो चैनल पर विजिट करके देख लेना इसी का छोटा वाला भाई है तो भी अच्छा ही फोन है बाकी चलो इसके रिगाडिंग अगर नहीं होंगे सब्सक्राइब भी कर देना सो थैंक्स लॉट फो वाचिंग